आजकल बहुत सारे पेशेंट एक कॉमन प्रॉब्लम के साथ clinic में रिपोर्ट करते हैं कि सारे टेस्ट करा के वो आते हैं, एलर्जिक प्रोफाइल करा लिया, ब्लड टेस्ट करा लिया, अल्ट्रासाउंड करा लिया, चेस्ट एक्सरे करा लिया, आ, बहुत कुछ कर लिया, लेकिन खांसी ठीक नहीं होती है और लगातार एलर्जिक खांसी आती है। बहुत सारे लोग टीबी का स्क्रीनिंग करा के भी आते हैं, ब्रोंकाइटिस, नमूनिया, ये सब, मतलब सभी कुछ रूल आउट करके आते हैं पेशेंट, <laughs> लगभग कुछ नहीं छोड़ते डॉक्टर के लिए। और कई बार मुझे एज ए डॉक्टर भी लगता है कि आखिर अब बचा क्या करने के लिए। First line second line therapy भी वो ले चुके होते हैं, एंटीबायोटिक ले चुके होते हैं, एंटी एलर्जिक वो खा चुके होते हैं। इवन कई बार देखा जाता है कि आयुर्वेदिक होम्योपैथी भी ट्राई कर लिया होता है और इंग्लिश medicine भी ट्राई कर ली होती है, लेकिन खांसी है कि वो जाती नहीं है और लगातार खांसी बनी रहती है। तो आज हम इस तरह की खांसी के बारे में बात करेंगे, पूरा डिटेल बात करेंगे और आपको इसका सॉल्यूशन देंगे। चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और जैसी भी आपकी आ, मतलब फीडबैक है वो हमें ज़रूर दीजिए। आ, देखो, मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा जाता है यदि हंड्रेड पेशेंट हम लें आ, कफ वाले, तो उसमें से लगभग सेवेंटी परसेंट पेशेंट को एलर्जिक खा, खांसी होती है, यानी सीजनल कफ होता है। उस कफ के पीछे या तो कोई food intolerance, food allergy responsible होती है, या पॉल्यूशन जिम्मेदार होता है, या चेंज ऑफ वेदर जिम्मेदार होता है। और खांसी में बहुत ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, टेस्टिंग में भी बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि यदि एलर्जिक कफ है, सुबह शाम खांसी बहुत ज़्यादा होती है और खांसी यदि आपकी लगातार उठती है काफ़ी समय तक और आपको काफ़ी प्रॉब्लम करती है, वो एक्यूट हो गई है, तो फिर आप ये समझ लीजिए कि कुछ ना कुछ आपको ब्रोंकल एलर्जी है। इसका मतलब ये है कि आपके लंग्स में इन्फ्लामेशन आ गया है और आप ट्रिगर कर रहा है आपका लंग्स किसी ना किसी ऑब्जेक्ट के साथ। अब ट्रिगर को लेके ठंड के कारण हो सकता है, बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें खाने के कारण हो सकता है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी ऑयली खाने के कारण हो सकता है, धूल धुआँ से हो सकता है, या फिर आपको कोई इंटरनल यानी बहुत ज़्यादा यदि एसिड रिफ्लेक्स है, यानी आप बहुत ज़्यादा आपको गैस भी बन रही है, तब भी ये आपको हो सकता है। तो हमें इन सारी चीज़ों को समझना होगा। एंटीबायोटिक थेरेपी या और दूसरी थेरेपी इसमें कोई काम नहीं करती हैं और एंटीबायोटिक से एलर्जिक कफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। एलर्जिक कफ को डील करने का एक सीधा सा तरीका है कि आप सुबह एंटासिड खाइए, यानी खा, खाली पेट जो गैस का capsule commonly known as rabeprazole, domperidone या फिर ईसोगार्ड आर डी या Rablet D type of the capsule आप एक सुबह खाइए। और आफ्टरनून में आप प्रोबायोटिक लीजिए, बिज़ीलैक या फ्लोरा बीसी, जिससे कि आपका डाइजेशन रेगुलेट होगा, आपको कम बफरिंग होगी, कॉन्स्टिपेशन नहीं होना चाहिए। आप पेट को क्लीन करिए। पेट कॉन्स्टिपेशन के कारण या बहुत ज़्यादा गैस बनने के कारण भी आपको खांसी हो सकती है।
हाँ, कोई एक एंटी एलर्जिक आप नाइट में ले सकते हैं, लेवोसिट्राजिन या फिर फेक्सोफेनाडिन लाइक एलेग्रा टैबलेट, एक रात को वो लीजिए और आप स्टीम इनहेलेशन करिए, दो से तीन बार आप भाप लीजिए। That will be definitely helpful, ये आपको काफ़ी हद तक मदद करेगा। अब इसके बाद एक दूसरा पार्ट आता है कि कोई सी ओ पी डी यानी कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है लंग्स का, या फिर आपको कोई Asthma या ब्रोंकल कोई आ, मतलब सिम्टम्स तो नहीं आ रहा है, अस्थमेटिक साथ में सिम्टम्स तो नहीं है। कई बार देखा जाता है कि ELLERGICCOUGH होता है लेकिन कुछ दिन के बाद वो एक इरिटेटिंग अस्थमेटिक फॉर्म में सिम्टम्स में सामने आता है, तो उसके लिए फिर हमें या तो नेबुलाइज्ड करना होगा। नेबुलाइजेशन डुआ डुआलिन है, लिवोलिन, अस्थालिन, ये आप सुबह शाम नेबुलाइज कर सकते हैं। या फिर इसके साथ दूसरी चीज़ें हैं कि आपको कुछ टाइम के लिए inhaler in a powder form rota cap दिया जा सकता है, तो, तो वो आपकी खांसी को, कफिंग को कंट्रोल करने में मदद करता है। और प्रॉपर एंटी एलर्जिक और एंटासिड के साथ ही इसको ट्रीट करना चाहिए। और आपका जो भी ऑब्जेक्ट है लाइक धूल धुआँ से ज़्यादा एक्सपोजर है तो उससे बचिए, बहुत ज़्यादा ठंडा खाते हैं तो वो बंद करिए, रेफ्रिजरेटर फूड बंद करिए, रीबॉइल्ड फूड मत खाइए, पैक्ड फूड बंद करिए, आधा घंटा सनलाइट का एक्सपोजर रखिए और जितना हो सके आप ठंड से, धूल से, धुआँ से बचिए। तो ये एक तरीका है ELLERGICCOUGH को ट्रीट करने का। लेकिन फिर भी यदि आपको सिम्टम्स बने रहते हैं, आपको कोई फ़ायदा नहीं होता है, तो आप डिले ना करें, फिजिशियन को या फिर चेस्ट फिजिशियन को, रेस्पिरेटरी फिजिशियंस को एक बार कंसल्ट करें। वो स्टेथोस्कोप से आपके लंग्स की साउंड सुन के, आपके सिम्टम्स, आपकी रिपोर्ट को देख के, हिस्ट्री लिख के फिर वो खुद समझेंगे कि आपको ELLERGICCOUGH है या फिर कोई आपको अस्थमेटिक या ब्रोंकल कोई इन्वॉल्वमेंट है आपके सिम्टम्स के साथ, तो फिर आपका ट्रीटमेंट उसके अनुसार होगा। बट इससे घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कई बार ELLERGICCOUGH कुछ समय लेता है, यानी नॉर्मल कफ से कुछ समय ज़्यादा लग सकता है, एक हफ्ता, दो हफ्ते, इवन तीन हफ्ते भी आपको लग सकते हैं। लेकिन ज़रूरत है कि राइट ट्रीटमेंट लिया जाए और राइट फिजिशियन को अप्रोच किया जाए। Thank you very much and take care yourself.